आज के इस video में हम बात करेंगे Class 12th Sociology का दूसरी बुक है हमारी सेकंड बुक, और इसका Chapter है दूसरा और इसका पार्ट भी है दूसरा, सेकंड पार्ट है सांस्कृतिक परिवर्तन। देखिए इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पार्ट वन में भी आपको कुछ बताए थे और आज के इस video में यानी पार्ट टू में भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ। आज हम इस Chapter को पूरा कर लेंगे। टेलीग्राम ग्रुप आप ज़रूर जुड़ जाएँ क्योंकि जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होगी या कोई जानकारी होगी आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी। और यहाँ पे हमने एमसीक्यू जो कराए जा रहे हैं उसकी पीडीएफ भी डाल दी है, ठीक है, टाइम टू टाइम डाल रहे हैं उसमें। और जब हमारा ये, अ, Sociology का सिलेबस पूरा हो जाएगा तो उसकी जो एमसीक्यू क्वेश्चन कराए जाएंगे वो आपको वहाँ पे मिल जाया करेंगे, ठीक है। शुरू करते हैं अपने इस video को। आज का सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, पश्चिमीकरण से क्या अभिप्राय है? तो देखिए भारत जो है अंग्रेजों का गुलाम रहा है। उन्नीस सौ सैंतालीस में अपना देश आज़ाद हुआ था। भारतीय समाज और संस्कृति पे लगभग डेढ़ सौ वर्षों के अंग्रेजों के शासन के परिणाम स्वरूप, वैसे इनका जो शासन है लगभग डेढ़ सौ से दो सौ वर्ष के आसपास माना जाता है। तो ये जो इनका अंग्रेजों का शासन रहा है इसके परिणाम स्वरूप भारत में कुछ परिवर्तन आए हैं। उस परिवर्तन को हम क्या कहते हैं, पश्चिमीकरण का नाम देते हैं। यानी हमारा, अ, ये जो परिवर्तन आए ये कई क्षेत्रों में है। हमारे विचारधारा में परिवर्तन देखने को मिलते हैं, हमारे रहन सहन में परिवर्तन देखने को मिलता है, ठीक है, खान पान में बदलाव, जीवन शैली में बदलाव, हमारा लाइफस्टाइल बिल्कुल चेंज हो चुका है, बहुत सारे बदलाव हमारे अंदर आए हैं। यहाँ तक कि हमारा लिटरेचर, साहित्य, इसमें भी बहुत ज़्यादा बदलाव दिखा है, ठीक है। तो ये सब क्या है, इसी को हम कहते हैं पश्चिमीकरण, यानी कि हम वेस्टर्न होते जा रहे हैं, अंग्रेज़ों की तरह होते जा रहे हैं। अंग्रेज़ों, अ, के जो तौर तरीके हैं उसको हम बेहतर मानते हैं, उसको हम आधुनिकता, अ, का प्रतीक मान रहे हैं और हम अपने आप को मॉडर्न बताते हैं अगर हम इनके तौर तरीके को अपनाते हैं तो। यही पश्चिमीकरण है, ठीक है। तो पश्चिमीकरण क्या है, बिल्कुल सिंपल है, आप बता दोगे कि भारत में जो तौर तरीके बदले हैं अंग्रेज़ों के शासनकाल के दौरान, ठीक है, उनके अनुसार जो हमने, अ, बनने का प्रयास किया है, यही पश्चिमीकरण है। नेक्स्ट है कि पश्चिमीकरण जो है इससे भारत की संस्कृति पर क्या प्रभाव पड़े। तो यहाँ पे तो मैंने आपको सिंपल ये बताया दो तीन लाइन में, अब वो प्रभाव जो है इसको थोड़ा और आगे देखते हैं डिटेल में। देखिए अंग्रेजों के आने के बाद नई नई टेक्नोलॉजी आई, ठीक है, उस टेक्नोलॉजी को अपनाया गया, यानी एक बदलाव, अ, प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भी है, संस्थागत बदलाव भी देखे गए हैं, विचारधाराएं बदली हैं, ठीक है, पश्चिमी मूल्य जो है उसको बेहतर माना जाने लगा है। क्योंकि मैं आपको बताऊं कि आपने पढ़ा होगा कि जो अंग्रेज़ थे वो अपने आप को मॉडर्न बताते थे और भारतीयों को वो बेवकूफ़ समझते थे और, अ, भारतीयों को वो असभ्य मानते थे, बर्बर मानते थे, ठीक है। और जो कुछ भारतीय ऐसे थे वो भी अंग्रेज़ों के जो तौर तरीके थे उसको सीख कर, उसको अपनाकर अपने आप को मॉडर्न समझने लगे थे। तो इस तरीके से अंग्रेज़ों के आने के बाद, उनकी व्यवस्था को देखने के बाद पश्चिमीकरण जब भारत का होने लगा तो भारतीय संस्कृति में भी बदलाव देखने को मिले हैं हमें। देखिए हमारे रहन सहन में बदलाव, हमारे जो पुराना जो, अ, तौर तरीके थे वो काफ़ी अलग थे। अब जब अंग्रेज़ों के आने से क्या हुआ, हमारा रहन सहन बदल गया, उनके जैसा लाइफस्टाइल हम अपनाने लगे और उसको हम बेहतर भी मानते हैं। खान पान में बदलाव आ रहा है। अब आप देखते होंगे कि भाई सुबह जो नाश्ता नाश्ते में ब्रेड टॉस वगैरह जो यूज़ किया जाता है या ऑमलेट वगैरह यूज़ किया जाता है या जो इस तरीके की चीज़ें, ये भारतीय अगर हम खान पान में देखें तो ये चीज़ें नहीं होती हैं, ठीक है। जो भारतीय खान पान है उसमें दूध, दही, घी, दाल, चावल, रोटी इस तरीके का खाना खाया जाता है, ना कि बर्गर और ये सब ऐसी चीज़ें। लेकिन आज के समय में क्या हो रहा है कि हमारा खान पान जो है वो बिल्कुल बदलता जा रहा है। कहीं ना कहीं ये भी पश्चिमीकरण के कारण हुआ है, ठीक है। हमारा जो रहन सहन है, लाइफस्टाइल है वो बदलता जा रहा है, हमारा पहनावा जो है वो बदलता जा रहा है। हमारे कला और साहित्य पर भी पश्चिमीकरण का प्रभाव पड़ा है, चाहे वो हमारी फिल्में हों, हमारा लिटरेचर साहित्य हो, ठीक है, सब में बदलाव देखने को मिला है। तो ये सारे पॉइंट हो जाएंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारे पॉइंट हैं, मैं आपको और बताता हूँ। देखिए, नए नए उपकरणों का प्रयोग, यानी नए नए जो औजार हैं, टूल्स हैं, उनका प्रयोग किया जाने लगा है। पोशाक, इसमें बदलाव आ रहा है। जो पुराने परिधान होते थे, जो पुराने कपड़े होते थे, उसमें क्या था, साड़ी पहनी जाती थी, ठीक है, महिलाओं के द्वारा, और जो पुरुष होते थे वो धोती कुर्ता इस तरीके के कपड़े पहनते थे गाँव में जो रहते थे। आज के समय में इस चीज़ का चलन ख़त्म होता जा रहा है। पैंट शर्ट पहनने लगे हैं, टाई वगैरह यूज़ करने लगे हैं, जीन्स का इस्तेमाल करने लगे हैं। जो महिलाओं के कपड़े हैं आज के समय में वो भी बदल रहे हैं। यानी कि कहीं ना कहीं हमारा जो पुराना पहनावा था वो हम बदल रहे हैं, हमारी पोशाक जो है वो बदलती जा रही है और हम बिल्कुल मॉडर्न होते जा रहे हैं इनकी तरह, ठीक है, पश्चिमी अंग्रेज़ों की तरह। खाद्य पदार्थ, अभी मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि भारतीय समाज में खाना पीना कैसा था और इनके समाज में कैसा था, उन चीज़ों को अपनाया जाने लगा है। आदतों में बदलाव, ठीक है, अपने आप को मॉडर्न दिखाने के लिए बहुत सारे तौर तरीके हमने उनके अपनाए हैं। टेलीविज़न वगैरह, हर घर में टेलीविज़न, फ्रिज, सोफ़ा सेट, खाने की मेज़, ये सब कुछ जो है ये एग्जाम्पल हैं कि किस तरीके से बदलाव हो रहा है। आपने देखा हो, खाने की मेज़ से ही आप देख लो, आपने देखा होगा एक टेबल, उसके चारों साइड चेयर वगैरह लगा दी जाती है और फिर बैठ के खाना खाते हैं। तो ये जो है भारतीय सभ्यता में ऐसा नहीं होता। खाना जो होता था वो ज़मीन पे बैठ के खाते थे, चटाई पे, ठीक है। और जैसे कि चम्मच वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि जो चावल वगैरह था वो हाथ से खाया जाता था, ठीक है। तो ये मतलब समझ रहे हो ना किस तरीके से जो है बदलाव आया है। और ये सभी का सभी क्या है, ये पश्चिमीकरण के वजह से ही ये बदलाव समाज में आए हैं, ये परिवर्तन समाज में आए हैं। एक क्वेश्चन है आपका कि आधुनिकीकरण से क्या अभिप्राय है। तो देखिए, आधुनिकीकरण, आधुनिकीकरण शब्द का एक लंबा इतिहास है। अलग-अलग समय में इस शब्द में बदलाव आते गए, ठीक है। प्रत्येक समाज और उसके लोग आधुनिक बनना चाहते हैं, हर कोई चाहता है कि भाई वो आधुनिक हो जाए। और आधुनिकता का मतलब क्या है यहाँ पे देखिए, शुरू के वर्षों की बात करें तो उस समय में आधुनिकीकरण का मतलब होता था टेक्नोलॉजी से उत्पादन प्रक्रिया में होने वाले सुधार से। यानी जब टेक्नोलॉजी बढ़ जाती है, टेक्नोलॉजी का विकास होता है, उत्पादन प्रक्रिया बढ़ जाती है, उसमें सुधार होने लग जाता है, तो उसको कहते हैं कि हम मॉडर्न हो रहे हैं, हम आधुनिक हो रहे हैं।
पहले ऐसा कहा जाता था, लेकिन बाद के समय में इसका मतलब जो है, इसका अर्थ जो है वो बदलने लगा। बाद में आधुनिकीकरण को विकास का ऐसा तरीका माना जाने लगा जो पश्चिम यूरोप और उत्तर अमेरिका ने अपनाया था। यानी बाद में तो सीधा सीधा ये बोला जाने लगा था कि जो यूरोप ने जो तरीके अपनाए उसको हम अगर अपनाएंगे तो हम आधुनिक हो जाएंगे। तो यही तो मैंने आपको शुरू में बताया था कि बहुत सारे भारतीय लोग जो थे वो अंग्रेजों से इतने प्रभावित हुए कि उनके तौर तरीके को अपनाने लगे और अपने आप को मॉडर्न कहने लगे। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में आप आराम से लिख पाओगे, मैं आपको एकदम सिंपल तरीके से समझा रहा हूँ। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पे। पंथ निरपेक्ष से आप क्या समझते हैं या इससे क्या अभिप्राय है, पंथ निरपेक्षता का क्या अर्थ है, कई तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए, आधुनिक पश्चिम में वेस्टर्न की बात करें तो पंथ निरपेक्षीकरण का मतलब एक ऐसी प्रक्रिया से है जिसमें धर्म के प्रभाव में कमी आती है। एक समय ऐसा था जब आप रोमन साम्राज्य वगैरह के बारे में आपने क्लास इलेवेंथ की हिस्ट्री पढ़ी हो तो आपको पता होगा कि उसमें धर्म का बहुत बड़ा रोल था। आपने देखा चर्च का बहुत बड़ा रोल था। यहाँ तक कि एक व्यक्ति ने एक आविष्कार कर दिया था या एक खोज कर ली थी, आप ऐसा समझ लो, जो कि चर्च के द्वारा बताए गए नियम जो थे उसके खिलाफ थी। यानी जो खोज की थी वो सही थी, लेकिन चर्च में गलत बताया जा रहा था। लेकिन उस व्यक्ति ने अपनी उस खोज को किसी को बताया नहीं, इस डर से कि अगर वो उसे बता देगा तो फिर उसके साथ बहुत बुरा होगा, क्योंकि लोग खिलाफ हो जाएंगे, कहेंगे ये धर्म के खिलाफ जा रहा है। यानी एक समय ऐसा था जब धर्म का बहुत रोल होता था, लेकिन पंथ निरपेक्षीकरण के तहत ऐसा माना जाता है कि धर्म का प्रभाव जो है धीरे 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 लाइफ में क्या होता जाता है, कम होता जाता है। आधुनिकीकरण के सिद्धांत के विचार ऐसा मानते हैं कि आधुनिक समाज में यानी मॉडर्न समाज में ज़्यादा से ज़्यादा पंथ निरपेक्ष होता है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा लोग पंथ निरपेक्ष हो जाते हैं, यानी कि धर्म का उतना ज़्यादा रोल नहीं रह जाता है। ये विचारक आधुनिक समाज में धार्मिक संस्थानों और लोगों के बीच बढ़ती दूरी का साक्ष्य भी देते हैं। जो विचारक है, जो पंथ निरपेक्ष की बातें करते हैं, वो ये भी सबूत देते रहते हैं कि धार्मिक संस्थान और लोगों के बीच में कैसे दूरियां बढ़ती जा रही हैं। और एक आर्टिकल पढ़ा था मैंने कि यूरोप की बात है, वहाँ पे पहले जो के समय में लोग चर्च वगैरह में बहुत ज़्यादा जाते थे, लेकिन अब लोगों का चर्च में जाना धीरे धीरे क्या हो रहा है, कम होता जा रहा है। क्यों? क्योंकि उसमें बताया जा रहा था कि लोग अब चर्च को, कई चर्च ऐसी हैं जो काफ़ी मतलब खाली पड़ी रहती हैं, वहाँ पे बहुत कम लोग जाते हैं। तो आप इस तरीके से समझ सकते हो कि लोगों का और धर्म का जो आप ये कहो कि धर्म का जो प्रभाव था वो धीरे धीरे कम हो रहा है, कुछ इस प्रकार से। लेकिन ये हमेशा सत्य नहीं होता, ये जो बातें हैं वो हमेशा सही नहीं होती, ये भी ध्यान रखें। ठीक है, हाल ही में धार्मिक चेतना में अभूतपूर्व वृद्धि भी देखी गई है, धार्मिक संघर्ष भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, लोग बहुत ज़्यादा धर्म के प्रति सेंसिटिव सीरियस भी होते दिखे हैं। तो हमेशा ये चीज़ें सही नहीं होती, लेकिन फिर भी माना जाता है कि पंथ निरपेक्षता का निरपेक्षीकरण का मतलब ये है कि जो धर्म है उसका प्रभाव धीरे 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 क्या होता है, कम होता जाता है। ठीक है, तो ये हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जाति के पंथ निरपेक्षीकरण का अर्थ बताइए। अब देखिए भारतीय समाज में जाति प्रथा तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, क्योंकि भारतीय समाज में जाति प्रथा एक बहुत ही प्राचीन संस्था के रूप में जानी जाती है। प्राचीन समय से ही आप जाति प्रथा पढ़ते हो। जाति प्रथा में आप उच्च जाति और निम्न जाति के बारे में भी पढ़ते हो, फिर कैसे भेदभाव होता था निम्न जाति के साथ, ये भी आप सब कुछ पढ़ चुके हो। तो ये तो हमारा हो गया जाति। अब जाति में भी पंथ निरपेक्षीकरण हो रहा है। अब ये कैसे हो रहा है इसे देखते हैं। जाति के पंथ निरपेक्षीकरण का मतलब है काफी, इस पे, इस पे काफी मतलब वाद विवाद होता है। अलग अलग जो विद्वान है उन्होंने इस पे बहुत ज़्यादा अलग अलग तरह के विचार दिए हैं, जिसके बीच मतभेद भी है। भारतीय समाज में जाति व्यवस्था एक महत्वपूर्ण संस्था है। आज के समय में जाति राजनीतिक दबाव समूह के रूप में ज़्यादा कार्य कर रही है। एक चीज़ देखिए, एक समय ऐसा था जब जाति प्रथा भारतीय समाज में बहुत बड़े लेवल पे थी। आज भी ऐसा नहीं है कि जाति प्रथा खत्म हो गई है, हर व्यक्ति किसी न किसी जाति से जुड़ा हुआ है। लेकिन एक समय यह था कि जब जातिगत भेदभाव बहुत ज़्यादा थे, अब वो भेदभाव समय के साथ क्या हो रहे हैं, धीरे धीरे कम हो रहे हैं। और शहरों में तो ये भेदभाव आपको बिल्कुल ही नहीं दिखेंगे, हो सकता है गाँव में आज भी होते हों ऐसे भेदभाव, लेकिन ये जो जाति है ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये राजनीतिक दबाव समूह के रूप में कार्य करती है। जिस जगह पे एक जाति के लोग बहुत सारे होते हैं वो सत्ता पे भी दबाव बनाते हैं और अपनी मांगों को मनवाने के लिए सरकार पे दबाव बनाते हैं, यानी ये दबाव समूह के रूप में भी जाति काम करती है। यानी अब जाति भेदभाव थोड़े कम हुए हैं, लेकिन दबाव समूह के रूप में काम चल रहा है इनका। भारत में जाति संगठन और जा, आ, रा, जातिगत राजनीतिक दलों का उद्भव हुआ है। यहाँ पे भारतीय भारत में बात करें तो कुछ ऐसी राजनीतिक पार्टियाँ जो केवल और केवल जाति को लेकर ही खड़ी हो गई हैं। एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हो यूपी में बीएसपी जो दलित समुदाय के नाम पे है, और भी कई सारी पार्टियाँ जो किसी विशेष जाति को ध्यान में रखकर बनी थी और उस जाति पर उसका काफ़ी ज़्यादा प्रभाव है। तो ये जो जातियाँ होती हैं फिर ये दबाव समूह के रूप में काम करती हैं और अपनी राजनीतिक दलों पे दबाव बनाकर अपनी मांगों को भी बनवाते हैं। तो ये जातिगत संगठन अपनी मांग मनवाने के लिए सरकार पे दबाव डालते हैं और जाति की ये जो भूमिका बदल रही है अब, इसी को जाति का पंथ निरपेक्षीकरण कहते हैं। आई होप आपको समझ में आया हो। नहीं समझ में आया तो मैं आपको और आसान शब्दों में समझाता हूँ। देखिए, जाति जो है भारत में एक प्राचीन संस्था है, आप जानते हैं। समाज दो तरीके से बटा हुआ था, उच्च जाति और निम्न जाति। ऊंची जाति के लोग जो थे वो भेदभाव करते थे निम्न जाति के लोगों के साथ। निम्न जाति के लोगों के साथ क्या होता है, भेदभाव होता था, ये होता था। लेकिन समय के साथ ये चीज़ें क्या होती है जा रही हैं, ये धीरे धीरे उच्च और निम्न धीरे धीरे कम होता जा रहा है। ये जातिगत भेदभाव जो है काफ़ी कम होते जा रहे हैं। जैसा पहले होता था अब ऐसा नहीं है, शहरों में बिल्कुल नहीं होता, गाँव में आज भी ऐसा हो सकता है, शायद होता हो, पर ये धीरे धीरे कम हो रहा है। तो ये तो आपने समझ लिया, इतना आपको पता ही है। इसके बाद क्या है, अब ये जाति जो है, भेदभाव थोड़ा कम है, लेकिन ये दबाव समूह के रूप में काम करती है। दबाव समूह क्या होता है? दबाव समूह जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा होता है जो अपनी मांग मनवाने के लिए सरकार पे दबाव डाल सकता है, ठीक है। तो ये जाति आज के समय में इनका रोल जो है बदलता जा रहा है। अब ये दबाव समूह के रूप में काम करती हैं और ये बदलती हुई जो इनकी भूमिका है, इसी को जाति का पंथ निरपेक्षीकरण कहा गया है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो वीडियो है वो खत्म हो जाता है। तो आपको नोट्स पढ़ने हैं तो आप हमारी वेबसाइट पे विजिट करिए Eklavya study point dot com. आपको गूगल पे जाके सर्च करना है Eklavya study point dot com, search करोगे तो पहले नंबर पे वेबसाइट आएगी, उस पर आपको ये तीन लाइनें दिखेंगी, इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कैटेगरी आ जाएगी class twelfth, eleven, tenth, ninth. आपको ट्वेल्थ में जाना है, आपके पास सब्जेक्ट आ जाएंगे और सब्जेक्ट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने नोट्स खुल जाएंगे, आप उसको पढ़ सकते हो, ठीक है। आपको ये ध्यान रखना है कि जो आ, कुछ सब्जेक्ट के नोट्स हो सकता है आपको ना मिले तो आप वेट कर लो, हम डाल रहे हैं तो हमें दस दिन लग जाएंगे लगभग लगभग जियोग्राफी के डालने वाले हैं, उसके बाद हम सोशोलॉजी के सारे नोट्स डाल देंगे, पॉलिटिकल साइंस के ऑलरेडी डाले हुए हैं, हिस्ट्री के डाले हुए हैं, हिंदी के डाले हुए हैं, इंग्लिश के डाल रहे हैं, फिजिकल के डाल रहे हैं, सभी सब्जेक्टों के नोट्स आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे, ठीक है। और जो पेड ई बुक होती है हमारी, ई बुक भी हम लाने वाले हैं अदर सब्जेक्ट की, जो कि आपको हमारी ऐप के अंदर मिल जाएगी। ऐप जरूर डाउनलोड कर लें, उसमें आपको क्विज़ भी मिल जाएगी हमारी, आप वहाँ पे एम सी क्यू क्विज़ दे सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में आप सभी से। चैप्टर हमारा ये वाला ख़त्म हो गया, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत।